Hello friends, unique online guru पर आप लोगों का स्वागत है। मैं विष्णुदेव सर आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं गणित की कक्षाएं लेकर। आइए हम लोग गणित की कक्षाएं यहां पर आरंभ करते हैं और वन बाय वन करके पूरी गणित के सिलेबस को पढ़ते हैं। देखिए, गणित के सारे सिलेबस को आपको पढ़ना है। इसके विषय में, सिलेबस के विषय में अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे। आज हम एक टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखते हैं कि पढ़ा कैसे जाता है। कोई भी टॉपिक पढ़ना होगा तो कैसे पढ़ा जाएगा। आज हम एक छोटा सा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, फ्रैक्शन, और फ्रैक्शन के विषय में समझते हैं। फ्रैक्शन यानी कि भिन्न। देखिए, हम भिन्न स्टार्ट करते हैं तो हमें यह पता होना चाहिए पहली बात कि भिन्न होता क्या है। एक बात समझिए, जब भी कोई टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे तो उसका जीरो से लेकर उसके हाई लेवल तक किसी भी एग्जाम के सवाल हों वो सॉल्व हो सके। तो स्टार्टिंग एकदम बेसिक से ही होगी, बेसिक से होगी और जितने भी उसके हाई लेवल के सवाल बन सकते हैं वो सारे सॉल्व होंगे। चलिए सबसे पहली बात करते हैं हम भिन्न की। अब हम ये जानते, जानना चाहेंगे कि भिन्न होता क्या है। तो अब आप समझिए कि भिन्न ऐसी संख्याएं जिन्हें हम p अपान q के रूप में लिख सकें और q का मान जीरो के बराबर ना हो तो हम कहेंगे कि ये भिन्न है। साथ ही साथ हमें ये पता होना चाहिए कि p व q प्राकृतिक संख्याएं हों, प्राकृतिक संख्याएं हों तो समझ लीजिएगा कि वो भिन्न है। जैसे एग्जांपल देखिए भैया, जैसे हम कहते हैं दो, तीन, पांच, सात बटे ग्यारह, तेरह बटे पंद्रह, ये सभी संख्याएं जो हैं ये सभी भिन्न हैं। अब आप ये देखिए भैया कि ये भिन्न तो हैं लेकिन कैसे भिन्न हैं। अब ये भिन्न कैसे हैं तो आप समझिए, सबसे पहली बात करते हैं हम उचित भिन्न की। उचित भिन्न जिसे हम कहते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन। अब समझिए, उचित भिन्न ऐसा भिन्न होता है जिसका हर अंश से बड़ा हो तो हम कहेंगे कि वह उचित भिन्न है। एग्जाम्पल देखिए, जैसे हम कह दें दो बट्टे तीन, पांच बट्टे सात, ग्यारह बट्टे पंद्रह, ये सभी भिन्न ये हो गए उचित भिन्न। अब देखिए यहां पर हमने आपको बताया कि भैया देखिए नंबर एक से बड़ी सारी संख्याएं भी भिन्न हैं और ये भिन्न तो हैं लेकिन ये सभी उचित भिन्न नहीं है। उचित भिन्न वही होगा जिसका हर अंश से बड़ा होगा, वह है आपका उचित भिन्न होगा। चलिए इसके बाद करते हैं हम चर्चा अनुचित भिन्न की। अनुचित भिन्न यानी कि हम कहेंगे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, यानी कि ऐसा भिन्न जिसका अंश हर से बड़ा होगा उसे हम कहेंगे कि ये हमारा अनुचित भिन्न है। अब देखिए हमने कहा था कि एक से बड़ी सारी संख्याएं भिन्न हैं, तो अब देखिए एक से बड़ी जो सारी संख्याएं होंगी भिन्न तो होंगी लेकिन वो सभी अनुचित भिन्न होंगे। अब देखिए जैसे हम कहते हैं दो तीन पांच सात बट्टे तीन एट से, ये सभी जो होंगे ये आपके अनुचित भिन्न होंगे। बात समझ में आ रही होगी। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए मिश्रित भिन्न की बात करते हैं। मिश्रित भिन्न जिसे हम कहते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। आप समझिए मिश्रित भिन्न ऐसा भिन्न होता है जिसे हम Z is to A by B के रूप में लिख सकें, उसे हम मिश्रित भिन्न कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, जैसे दो सही तीन बट्टे चार, पांच सही सात बट्टे ग्यारह, तीन सही एक बट्टे दो, ये सभी जो होंगे ये हमारे मिश्रित भिन्न होंगे। इसके बाद देखिए मिश्रित भिन्न हो गया, भिन्नों के सरलतम रूप, भिन्नों के सरलतम रूप यानी कि हम ये कहेंगे सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ फ्रैक्शन। अब देखिए ऐसा भिन्न जिसके अंश व हर में वन को छोड़कर कोई भी संख्या उभयनिष्ठ ना हो तो हम कहेंगे यह रूप भिन्न का सरलतम रूप होगा। जैसे देखिए हम कहें तीन बट्टे चार, पांच बट्टे ग्यारह, सात बट्टे बारह, यहीं पर हम कह दें नौ बट्टे पंद्रह। अब देखिए ये सभी भिन्नों के सरलतम रूप तो हैं, लेकिन नौ बटे पंद्रह जो है ये भिन्नों का सरलतम रूप नहीं होगा, क्योंकि देखिए नौ बटे पंद्रह को तीन गुणे तीन लिख सकते हैं हम और तीन गुणे पांच लिख सकते हैं। ये देखिए तीन जो होगा ये अंश और हर दोनों में कॉमन होगा, इसलिए यह रूप भिन्नों का सरलतम रूप नहीं होगा।
बाकी ये सभी आपके भिन्नों के सरलतम रूप हैं। तो ये बातें जो रही भिन्न की बेसिक बात रही कि भिन्न होता क्या है। अब समझिए, जैसे कभी-कभी एग्जामों में एग्जामों में आपसे चार ऑप्शन दे देंगे और आपसे ये पूछ ले, बताइए भैया इसमें से कौन सा भिन्न है। जैसे आपको दे दे जीरो, दूसरा ऑप्शन दे दे माइनस तीन बट्टे चार, तीसरा ऑप्शन दे दे पांच, चौथा ऑप्शन दे दे आपका नन ऑफ these. अब आपसे ये पूछा गया कि आप बताइए भैया कि इसमें से कौन सा भिन्न है। तो अगर आपको डिफिनेशन नहीं पता है तो आप इसको टिक कर देंगे, जबकि यह सरासर गलत है। हमने आपको बताया कि भिन्न वह होगा जिसका भिन्न वह होगा जो अंश व हर के रूप में लिखा जा सके तथा अंश व हर प्राकृतिक संख्या हो, जबकि माइनस तीन हमारी प्राकृतिक संख्या नहीं है, ना ही जीरो हमारी प्राकृतिक संख्या है, जबकि पांच को हम पांच बटे एक लिख देंगे तो आप ये समझिए पांच भी प्राकृतिक संख्या हो गई, एक भी प्राकृतिक संख्या हो गई, पी अपान क्यू के रूप में लिख दिए, ये हम कह दिए कि भिन्न है। लेकिन ये भिन्न है, लेकिन कैसा भिन्न है? ये जो भिन्न होगा ये अनुचित भिन्न होगा, जबकि उचित भिन्न तब होगा जब हमारा हर अंश से बड़ा होगा। तो इस तरीके से आपके बेसिक से एक सवाल अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा भिन्न है, उचित है, अनुचित है, भिन्न की परिभाषा से भी पूछ लिए जाते हैं। तो ये रही आपकी बेसिक बातें कि भिन्न होता क्या है। अगर आपको ये भिन्न की बेसिक बात समझ में आ गई तो आगे देखिए, आज हम आपको भिन्नों का जोड़ सिखाते हैं कि भिन्नों का जोड़ क्या होगा। चलिए देखिए भैया, जैसे हम ये लिख दें कि तीन बट्टे चार धन एक बट्टे दो हमें ऐड करना है। तो देखिए ऐड करने के लिए जब भी हम भिन्नों को ऐड करते हैं तो पहला काम हम यही करते हैं कि इनके हरों का लसा ले लें। मान लीजिए आपको लसा निकालना नहीं आता है, यदि आता हो तब भी ठीक है, नहीं आता है तब भी कोई बात नहीं, आगे टॉपिक में हम एलसीएम पढ़ाएंगे। आप समझिए लसा वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई संख्याओं से पूर्णतः विभाजित होती है। अब दो व चार का लसा यानी कि दो व चार का वह छोटा गुणनफल, वह छोटा मल्टीपल जो दोनों का गुणनफल हो, यानी कि दो व चार का जो एलसीएम होगा वो आपका चार होगा।
चार से अब इसमें भाग देना होगा, चार से भाग देंगे एक आया, एक से तीन में गुणा किए तीन हुआ, अब दो से भाग देंगे दो आएगा, दो का एक में गुणा किए दो हो गया, तीन व दो को जोड़ दिए ये आपका पांच हो गया, पांच बट्टे चार। इसको हम एक सही एक बट्टे चार भी लिख सकते हैं, यानी कि मिश्रित रूप में भी लिख सकते हैं। बात समझ में आ गई? चलिए आगे देखते हैं। जैसे देखिए कभी-कभी एडिंग में आपको ऐसे दे दे, दो सही तीन बट्टे चार धन पांच सही एक बट्टे दो। तो अब देखिए आपको इसको ऐड करना होगा। तो बचपन में हम करते क्या थे, इसका इसमें गुणा करके इसको जोड़ लेते थे, इसमें इसका गुणा करके इसको जोड़ लेते थे और फिर वही हरों का लासा निकाल के ऐड करते थे, बाद में भाग देकर मिश्रित भिन्न में लिखते थे। लेकिन अब यहां पर हम ऐसा नहीं करेंगे, हम पूर्णांकों को एक साथ ऐड करेंगे और जो हमारा फ्रैक्शन पार्ट होगा उनको एक साथ ऐड करेंगे। देखिए अब ये पांच दो सात हो गया, अभी इसको हमने ऐड किया, इसको हमने ऐड किया तो पांच बट्टे चार ऐड किया था, जिसका मान एक सही एक बट्टे चार आया था। अब देखिए सात में एक ऐड हो गया, ये आपका हो गया आठ सही एक बट्टे चार, ये आपका आंसर हो गया। बात समझ में आ रही होगी। चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे देखिए भैया हम लिखते हैं तीन सही एक बट्टे दो धन पांच सही तीन बट्टे चार धन सात सही तीन बट्टे आठ लिख दें। अब इसे हमें ऐड करना है, तो अब देखिए ऐड करने के लिए पहले हम इनके जो इंटीजर पार्ट हैं यानी कि पूर्णांक हैं उनको एक साथ ऐड करेंगे और जो फ्रैक्शन पार्ट हैं उनको एक साथ ऐड करेंगे। चलिए देखिए सात पांच बारह तीन पंद्रह हो गया ये, और इनका एलसीएम आपका आठ हो गया। दो से भाग दिए चार आया, एक में गुणा करेंगे चार होगा, चार से भाग दिए दो आया, दो का तीन में गुणा करेंगे छह होगा, आठ से भाग देंगे एक आएगा, एक का तीन में गुणा करेंगे तीन होगा। अब देखिए ये आपका हुआ पंद्रह धन छह चार दस तीन तेरह बटे आठ लिख सकते हैं हम। अब देखिए इसको आगे हम लिख सकते हैं पंद्रह धन एक सही पांच बटे आठ, इसको सीधे सीधे ऐड कर देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा सोलह सही पांच बटे आठ। देखिए ये आपका भिन्नों का जोड़ है। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए देखिए कभी-कभी सिंप्लीफिकेशन, भिन्नों का जब सिंप्लीफिकेशन करते हैं, सॉल्व करते समय कभी-कभी इस तरीके से आपसे मान लीजिए आ जाता है नंबर, जैसे हम कह दें 131 धन 131 धन या माइनस कर देते हैं, माइनस उन्यासी बटे संतानवे। अब देखिए आप ऐसा कभी नहीं करने जाएँगे कि इसके बटे एक लिख के इनका एलसीएम लेकर इसका इसमें गुणा करें, इसको घटाएँ। ऐसा करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा और आपको मल्टीपल करना पड़ेगा, कैलकुलेशन करना पड़ेगा। इससे बचने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, इसे हम 130 धन एक लिख सकते हैं और माइनस सेवेंटी नाइन अपान नाइन्टी सेवन लिख सकते हैं। अब देखिए 97 का वन में मल्टीप्लाई करिए तो आप देखिए 97 हो जाएगा और 97 से 79 को सब्सट्रैक्ट करिए, 17 से 9 गया 8 और 8 से 7 गया 1 हो गया, अट्ठारह बटे संतानवे हो गया। सीधे सीधे इसे हम लिख सकते हैं 130 सही अट्ठारह बटे संतानवे, ये हमारा आंसर हो गया। जबकि हम एलसीएम लेके सॉल्व करते तो पहले यहाँ इसका गुणा करके इसको घटाना पड़ता, बाद में इसी से भाग देके इसको सही बटा में लिखना पड़ता। कैलकुलेशन से बचने के लिए हम सीधे सीधे ये बातें कर दिए। बात समझ में आ रही होगी। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं। बस आप वीडियो को शुरुआत से लेके लास्ट तक देखिए, वन बाय वन करके सारे वीडियो आपको मिल जाएँगे। और भिन्न में अभी तो ये स्टार्टिंग है, अभी ये स्टार्टिंग है, आगे देखिएगा भिन्न से इतने अच्छे अच्छे सवाल बनते हैं आपके, भिन्नों के सीरीज से लेके एडिंग से लेके बहुत अच्छे अच्छे सवाल बनते हैं। आइए देखते हैं हम लोग। जैसे आपने सुना होगा रिकरिंग के विषय में, बार के विषय में। अब बार होता क्या है? अब देखिए बार आपके तीन प्रकार के होते हैं। एक तो बार ये होता है कि आप दशमलव के बाद बार लगा दें तो उसका मतलब होता है रिकरिंग, यानी कि दोहराव। इसके विषय में हम बाकायदे दशमलव का एक टॉपिक डालेंगे, उसमें पढ़ाएँगे। अभी आप केवल इतना समझिए कि इस रिकरिंग का जो मतलब है, इसका मतलब ये दशमलव तीन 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 एंड सो ऑन इन्फिनेटिव तक। जबकि हम बार की जब चर्चा करते हैं तो देखिए ब्रैकेट के रूप में एक बार लगा होता है। अब देखिए ब्रैकेट आपके चार प्रकार के होते हैं। एक आपका हुआ रेखा कोष्टक, छोटा मझला बड़ा। अब देखिए जब इसमें ब्रैकेट के सवाल होते हैं तो उसमें सबसे पहले हम रेखा कोष्टक का उपयोग करते हैं, रेखा कोष्टक को सॉल्व करते हैं, फिर आगे सॉल्व करें। अब एक बार तो आपका ये हो गया कि दशमलव के बाद एक बार ये आपका रेखा कोष्टक के रूप में। तीसरी बात जो करते हैं, कभी-कभी भिन्नों को इस तरीके से लिखा होता है, जब मिश्रित भिन्न लिखा होता है तो पूर्णांक पर बार दिया होता है, बाकी आपका ये फ्रैक्शन पार्ट होता है। अब देखिए, अगर आपको इसकी मीनिंग नहीं पता है, अगर मीनिंग नहीं पता है तो आप सॉल्व नहीं कर सकते। अब सबसे पहला काम यह होगा कि आप इसकी मीनिंग जानिए कि ये होता क्या है। समझिए, जैसे अगर हम कहीं लिख दें ए बार बी बाई सी लिख दें, तो अब देखिए इसकी जो मीनिंग होगी, इसका मतलब जब पूर्णांकों पर बार दिया हो तो जो पूर्णांक होगा वो माइनस में, बाकी शेष बातें, शेष जो बचेगा फ्रैक्शन पार्ट वो आपका प्लस में। अब इसे हम लिख सकते हैं minus A plus B by C. ये विशेष बात ये जरूर आप नोट करिए, कभी-कभी एग्जामों में इससे भी सवाल पूछे जाते हैं। देखिए एग्जाम में पूछे क्या जाते हैं, सारी चीजें कभी ना कभी पूछी गई हैं और पूछी जाती रहेंगी। इसलिए जब आपको सॉल्व करना हुआ, अगर जैसे देखिए भिन्न, आपको भिन्न के सवाल आए, अगर भिन्न का पूरा कॉन्सेप्ट आपको पता हो, भिन्न का बेसिक से लेकर उसके हाई लेवल के सीरीज तक के सवाल आपको सॉल्व होते हो, तो कुछ भी दे भिन्न का आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए ये आपको पता हो गया कि बार की मीनिंग क्या है। अभी इसे हम तोड़ के लिख सकते हैं, देखिए इसको हम तोड़ के लिख सकते हैं माइनस तीन प्लस पांच बट्टे सात। ठीक है, अब आगे देखिए, इसे अगर हम माइनस दो माइनस एक धन पांच बट्टे सात कर दें तो सात करने सात माइनस सात हुआ, पांच चला जाएगा, तो ये आपका हुआ माइनस दो माइनस दो बट्टे सात, यानी कि इसे हम लिख सकते हैं माइनस दो सही दो बट्टे सात। और ये मान और ये मान दोनों आपके आपस में बराबर है, ये दोनों मान आपके आपस में बराबर हैं, बस लिखने का तरीका अलग अलग है। ये आप बार के रूप में लिख सकते हैं इसे तीन पर बार, और इसको पूरा सॉल्व करके लिख सकते हैं। जब माइनस यहां पर दिया हो तो इसका मतलब ये हुआ ये पूर्णांक वाला भाग भी और फ्रैक्शन वाला भाग दोनों माइनस में है, जबकि इसकी मीनिंग है ये जो पूर्णांक जो है ये माइनस में है, बाकी शेष बातें प्लस में। चलिए आगे चलते हैं। आइए जैसे एक एग्जांपल देखते हैं भैया। आइए जैसे हम कहते हैं तीन पर बार दो बट्टे तीन धन पांच पर बार एक बट्टे दो।
ये हमारा हो गया। अब देखिए पहला काम ये करेंगे, इसे तोड़कर हम लिखेंगे। इसे हम लिख सकते हैं माइनस तीन धन दो बट्टे तीन माइनस पांच धन एक बट्टे दो, लिख सकते हैं ना। अब देखिए ये माइनस वाले आपस में ऐड हो गए, एट प्लस इन दोनों का एलसीएम छह हो गया, तीन से भाग दिए दो आया, दो दूनी चार हुआ, दो से भाग दिए तीन आया। अब देखिए इसे माइनस आठ धन ये सात बट्टे छह हुआ, एक सही एक बट्टे छह लिख सकते हैं। अब देखिए इस पूर्णांक से ये माइनस में है और ये पूर्णांक प्लस में है, तो इसमें से इसको माइनस कर दिए तो ये माइनस सात धन एक बट्टे छह हो गया। इसे आप लिख सकते हैं सात पर बार एक बट्टे छह, इसका मान ये हो गया। यह भी लिख सकते हैं, इसके अलावा आप ऐसा कर सकते हैं माइनस छह माइनस एक धन एक बटे छह कर सकते हैं, छह करने छह, <coughs> ये आपका हुआ माइनस छह माइनस पांच बट्टे छह, यानी कि इसे लिख सकते हैं माइनस छह सही पांच बट्टे छह। अब ये दोनों मान आपस में बराबर हैं, बस लिखने का तरीका आपका ये अलग अलग है। बस छोटी छोटी बातें हैं, आगे बढ़ते चलिए, आपको बहुत आनंद आने वाला है इस टॉपिक में। चलिए नोट कर लीजिए इसे, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये रही आपकी बार के विषय में जो हम आपको बताना चाह रहे थे। अब देखिए एडिंग में, भिन्नों के एडिंग में कभी-कभी इस तरीके का सवाल दिया जाता है, जैसे देखिए ऐसे करके दे दे, जैसे ये दे दे, एडिंग दे दे आपको। तो जब इस तरीके की एडिंग दी जाती है तो इसको सॉल्व करने के लिए हम हमेशा लास्ट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसको देखते हैं स्टेप वाइज, फिर हम इसको डायरेक्ट देखते हैं। जैसे देखिए इसे चार करने चार, चार तीन सात हो जाएगा और ये चार ऊपर चला जाएगा। इसे हम लिख देंगे एक प्लस एक बट्टे एक प्लस चार बट्टे सात हो गया। अगले स्टेप में देखिए सात का एक में मल्टीपल होगा, सात करने सात, सात चार ग्यारह, ये सात ऊपर चला जाएगा, यानी कि एक धन सात बट्टे ग्यारह हो गया। इसे लिखना चाहें तो एक सही सात बट्टे ग्यारह लिख सकते हैं या अट्ठारह बट्टे ग्यारह लिख सकते हैं। यह तो तरीका हुआ कि जब ऐसे सवाल देंगे तो हम स्टेप वाइज करेंगे। कभी-कभी होता क्या है, इस टाइप के सवाल थोड़े लंबे दे दिए जाते हैं और आपको इसको स्टेप वाइज सॉल्व करने में अक्सर गलतियां हो जाती हैं।
कुछ लोगों की गलतियाँ हो जाती होंगी, कुछ लोगों से नहीं होती होंगी, लेकिन इसे हम और आसानी से कर सकते हैं। देखिए पहली बात तो ये देखिए कि यहाँ जो सवाल दिया गया है, बाएँ तरफ आपका वन वन दिया गया है और दाएँ तरफ भी हमारा वन वन दिया गया है, और देखिए यहाँ पर तीन बार प्लस किया गया है। तो इस तरह का जब प्रक्रिया हो तो हम कुछ नहीं करेंगे, जो लास्ट में ये फ्रैक्शन पार्ट दिया है इसे अंश व हर के रूप में लिख लेंगे। और आप देखें कि बाएँ तरफ भी वन वन है, दाएँ तरफ भी वन वन है और बीच में प्लस है। तो जब ये प्लस हो तो प्रत्येक नंबर को अपने पहले वाले में चार तीन सात हो गया, सात चार ग्यारह हो गया, ग्यारह सात अट्ठारह हो गया। देखिए तीन बार प्लस है तो हमने तीन स्टेप किया और लास्ट वाला जो होगा ये हमारा अंश हो जाएगा और उसके पहले वाला जो होगा वो हमारा हर हो जाएगा, यानी कि आंसर हमारा अट्ठारह बट्टे ग्यारह हो जाएगा। बात समझ में आ रही होगी। चलिए आगे देखते हैं। जैसे देखिए इसी सवाल को एक और एग्जांपल देखते हैं। जैसे एक प्लस एक बट्टे एक प्लस एक बट्टे एक प्लस एक बट्टे एक प्लस मान लीजिए चार बट्टे पांच हो, इसको ऐड करना है हमें। तो अब देखिए बातें फिर वही, आप देखिए बाएँ तरफ वन वन है, दाएँ तरफ भी वन वन है। जब बाएँ व दाएँ दोनों तरफ वन वन हो तो जो लास्ट में नंबर है उसको आप लिख लीजिए, अंश फिर हर लिख लिए। अब इसको जोड़ते जाइए, पांच चार नौ, नौ पांच चौदह, चौदह नौ तेईस, तेईस में चौदह जोड़ेंगे हमारा सैंतीस हो गया। हमेशा आप ये देखिएगा भैया कि यहाँ पे जितने बार साइन होंगे उतनी बार ये प्रक्रिया करनी है। ये देखिए प्लस चार बार हैं तो हमने एक दो तीन चार बार किया। लास्ट वाला जो होगा हमारा वो अंश होगा, जबकि उसके पहले वाला जो होगा वो हमारा हर होगा। आंसर हमारा हो गया सैंतीस बट्टे तेईस। अब देखिए आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि सर ऐसा भी तो हो सकता है बीच में माइनस भी हो, ये वन वन ना हो के अलग अलग नंबर हो। तो आप धैर्य रखिए, सारी चीजें वन बाई वन करके बताएँगे। चलिए ये हो गया हुआ, आगे चलते हैं।
जैसे देखिए एक एग्जांपल और देखते हैं, एक माइनस एक अपान एक माइनस एक बट्टे एक माइनस एक बट्टे एक माइनस तीन बट्टे पाँच हो जाए। अब की बार देखिए साइन हमने चेंज कर दिया है। इसके पहले वाले सवाल में साइन प्लस का था, इसमें देखिए साइन माइनस का है, लेकिन बातें वही हैं, साइन केवल चेंज हुआ है और ये वन वन बाएं तरफ भी हैं, वन वन दाएं तरफ भी हैं। तो अब देखिए प्रक्रिया फिर वही होगी, हम पहले अंश व हर को लिख लेंगे। लिखने के बाद आप देखिए पहली बार में माइनस है तो हम ये करेंगे लास्ट वाले में से पहले वाले को माइनस कर दिए, तीन से पांच या दो आ गया। इसके बाद फिर माइनस है, दो से पांच को माइनस करेंगे माइनस तीन आएगा। अब देखिए माइनस तीन से दो को माइनस करेंगे तो ये माइनस पांच आया। अभी देखिए स्टेप कितने हुए, यहां देखिए एक दो तीन, जबकि अभी चार है। फिर माइनस पांच से माइनस तीन को करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यहां माइनस दो आएगा। अब यही लास्ट वाला हमारा अंश हो गया और इसके पहले वाला जो है ये हमारा हर हो गया। यानी कि हम ये कह सकते हैं भैया माइनस दो बट्टे माइनस पांच हमारा आंसर हुआ, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, आंसर हमारा हो गया दो बट्टे पांच। समझ में? आप देखिए गलती ये मत करिएगा, बिना साइन के मत लिखिएगा। अगर माइनस बच रहा है तो माइनस लिखना है, अगर प्लस बच रहा है तो प्लस लिखना है। चलिए अगला देखते हैं, एक एग्जांपल इस पे और देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए जल्दी से करिए आप, बहुत आसान है, बहुत आसानी से कर सकते हैं आप। चलिए हम करके आपको दिखाते हैं। जैसे देखिए ये सात और ग्यारह लिख दिया हमने, पहली बार माइनस है तो ग्यारह से सात गया चार, दोबारा फिर माइनस है तो चार से ग्यारह गया आपका, ये हो गया चार से ग्यारह को घटाएंगे तो माइनस सात आएगा। ठीक है, अगले स्टेप में देखिए इसमें से इसको घटाएंगे माइनस ग्यारह आ गया, फिर माइनस ग्यारह से सात को हटाएंगे तो आप देखिए माइनस चार होगा, माइनस ग्यारह करेंगे और माइनस माइनस सात करेंगे जब तो माइनस ग्यारह धन सात हो गया, तो देखिए ये माइनस चार बचा, ये हमने माइनस चार लिख दिया। अब देखिए ये लास्ट वाला जो होगा ये अंश होगा और ये पहले वाला उसके हर होगा, आंसर हो गया माइनस चार बटे माइनस ग्यारह, माइनस माइनस कैंसिल हो गया, ये हो गया आपका चार बटे ग्यारह।
चलिए, इस तरह के प्रश्न में आपने अभी ये देखा कि हमने प्लस किया, माइनस किया। ऐसा भी हो सकता है कि प्लस माइनस दोनों साथ दे दे। जैसे देखिए एक सवाल दोनों के मिक्स करके one plus one upon one minus one upon one plus one plus one upon one minus सात बटे तेरह। देखिए हमने ऐसे कर दिया। अब इस बार में हमने देखा कि माइनस और प्लस दोनों एक साथ है, दोनों एक साथ, घबराना नहीं है, एकदम आराम से करना है भैया। वन बाई वन करके बस स्टेप वाइज आप चलते रहिए, सारी चीजें बहुत आसानी से आपको आ जानी है। अब देखिए हमने पहले अंश लिख लिया, हर लिखा, बातें वही है, इधर भी वन इधर भी वन। अब आप ये देखो पहली बार में माइनस है तो हम इसमें से इसको माइनस करेंगे, तेरह से सात गया छह बचा। अगले बार में देखिए प्लस है तो इसमें इसको ऐड कर दिया, ये देखिए उन्नीस हो गया। इसके अगली बार में फिर माइनस है तो उन्नीस से छह की माइनस किए तेरह आ गया। अगले स्टेप में देखिए फिर प्लस है तो तेरह में उन्नीस को जोड़ दिया हमने, ये देखिए बत्तीस आया। ये लास्ट वाला हमारा अंश हो गया, उसके पहले वाला हर हो गया। आंसर भैया देखिए हमारा बत्तीस बटे तेरह, यही आंसर हो गया। बात समझ में आ रहा होगा। चलिए अब देखिए दो तीन बातें हो गई। पहली बात तो ये हुई कि सब प्लस प्लस हो, वन वन हो, बाएं तरफ भी दाएं। दूसरी बात कि वन वन ही हो लेकिन साइन चेंज हो, केवल माइनस माइनस हो। तीसरी बात हमने ये बताई कि प्लस भी हो और माइनस भी हो। अब मन में ये भी बात आ रही होगी कि इधर भी नंबर हो जाएं तो सवाल कैसे करेंगे। चलिए उसके भी हम देखते हैं। जैसे देखिए two plus one upon three plus one upon two plus one upon one plus three by four. अब देखिए भैया बाएं तरफ नंबर अलग अलग हैं जबकि दाएं तरफ नंबर वन वन, और वही प्रक्रिया आपका साइन प्लस है, तो हम फिर करेंगे लास्ट वाले अंश व हर को लिख लिए। अब देखिए यहां वन है तो हमने इसको जोड़ दिया, चार तीन सात। देखिए जब बाएं तरफ नंबर होगा तो बाएं तरफ के जो नंबर्स होंगे उनका मल्टीपल करना होगा हमें लास्ट वाले में। बाएं तरफ के संख्या का जो गुणा होगा वो अंतिम वाले में गुणा करने के बाद प्लस हो प्लस कर दीजिए, माइनस हो तो माइनस करिए। जैसे देखिए यहां तो वन सात, तो चार में एक का गुणा होगा चार ही होगा, चार में तीन जोड़ दिए सात हो गया। अब देखिए यहां दो है तो सात में दो का गुणा किए, सात दूनी चौदह, चार को जोड़ दिए कितना हो गया भैया अट्ठारह।
अब देखिए अगले स्टेप में यहाँ तीन है तो लास्ट वाले का गुणा, हमने क्या कहा है, अंतिम वाले का गुणा <coughs> जो बाएं तरफ नंबर होगा उसका गुणा अंतिम वाले में। दो स्टेप हमने कर लिया। तीसरे स्टेप में देखिए 18 में तीन का गुणा करेंगे चौवन होगा, और चौवन में सात जोड़ेंगे इकसठ आया। अब देखिए फिर यहां दो बचा, इकसठ में दो का गुणा करेंगे आपका 122 होगा, 122 में 18 जोड़ेंगे 140 हो गया। ये लास्ट वाला हमारा अंश हुआ, उसके पहले वाला जो है ये हर हुआ, यानी कि आंसर 140 बटे इकसठ हुआ। ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, नोट करिए, नोट करिए। अभी आपको एक नोट भी लिखा देंगे इस पे कि ये मल्टीपल कैसे करेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। अब की बार हम ऐसा करते हैं, साइन दोनों मिक्स करते हैं। जैसे देखिए two minus one upon three plus one upon two minus one upon one plus three by four, one minus ही कर दिए। चलिए अगले स्टेप में देखते हैं। अब देखिए इधर नंबर, अभी हम दाएं तरफ नंबर नहीं दे रहे हैं, केवल बाएं तरफ नंबर। और हमने आपको बताया बाएं तरफ जो नंबर होगा उसका गुणा हमेशा अंतिम वाले में। अब देखिए ये तीन बाई चार को लिख दिया हमने, अब एक का गुणा चार में करेंगे चार आएगा, चार से तीन को घटाया हमने एक आया। अब देखिए यहां पर दो बचा हुआ है, दो का गुणा करेंगे एक में दो आएगा, और दो में से चार को घटाएंगे तो आप ये देखिए माइनस दो आएगा। अगले स्टेप में देखिए तीन का गुणा करेंगे हम किसमें, दो में, यानी कि तीन का गुणा माइनस दो में करेंगे तो ये छह हो गया, और छह में एक जोड़ेंगे तो ये हमारा माइनस पांच बचा। अगले स्टेप में फिर देखिए दो का गुणा पांच में, माइनस पांच में दो का गुणा करेंगे माइनस दस हो गया। माइनस दस जब हुआ तो माइनस दस से दो को माइनस दो को माइनस करना होगा तो ये हमारा आया माइनस आठ। जैसे देखिए यहां पर हमने लास्ट में पांच का गुणा किया, पांच में दो का गुणा किया, माइनस दस हो गया, और माइनस दस से माइनस दो को माइनस करना है तो ये माइनस दस धन दो हो गया, यानी कि ये माइनस आठ आ गया। अब ये देखिए लास्ट वाला हमारा अंश हो गया और उसके पहले वाला जो है वो हर हो गया, यानी कि माइनस आठ बट्टे माइनस पाँच, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, हमारा उत्तर जो हुआ इसका आठ बट्टे पाँच हुआ। बात समझ में आ रही होगी। चलिए अगले स्टेप में देखते हैं हम लोग।
देखिए अब ऐसा भी हो सकता है आपके प्रश्न में कि बाएं तरफ भी नंबर हो और दाएं तरफ भी नंबर हो। एक सवाल उसका देखते हैं एग्जाम्पल हम, जैसे देखिए two plus three upon three minus two upon two minus five by six हो गया। देखिए इसको अब देखिए आप बाएं तरफ भी नंबर है और दाएं तरफ भी नंबर है। जब इस तरह का नंबर भी दे दे, बाएं दाएं तरफ दोनों तरफ नंबर दे दे और साइन भी अलग अलग दे दे, प्लस भी दे दे माइनस भी दे, फिर भी घबराने की कोई जरूरत नहीं। जो बातें आपको पहले बताए हैं लागू होंगी, वही बातें यहां पर भी लागू होंगी। देखिए जो भी रूल्स बताएंगे वो हर जगह एप्लीकेबल होगा, यह ऐसा नहीं होगा केवल स्पेसिफिक क्वेश्चन में ही लागू हो। अब देखिए यहां पर हम ऐसा करते हैं, पहले अंश और हर को लिख लिए। अब सुनिए ध्यान से, जब बाएं व दाएं दोनों तरफ नंबर देंगे तो बाएं तरफ के नंबर का जो गुणा होगा वो अंतिम वाले में, और जो दाएं तरफ का नंबर होगा उसका गुणा अंतिम से पहले वाले में करेंगे। प्रक्रिया फिर वही होगी कि अगर जोड़ है तो जोड़ कर देंगे, घटाना है तो घटाना कर देंगे। चलिए अब देखिए यहां पर दो है तो छह में दो का गुणा हुआ बारह, बारह से पांच जाएगा तो आप देखिए सात बचा। अगले स्टेप में देखिए यहां तीन है तो सात में तीन का गुणा होगा इक्कीस होगा। अब दाएं तरफ दो मिला, दो का गुणा अंतिम से पहले वाले में, देखिए ये जो दो है इसका गुणा अंतिम से पहले वाले में, जबकि बाएं तरफ जो तीन है सात तिरिक इक्कीस हुआ और दो छक बारह हुआ। इक्कीस से जब बारह घटाएंगे हम तो हमारा नौ बचा। अब फिर देखिए अगले स्टेप में ये यहां दो है तो अंतिम वाले का गुणा अंतिम वाले में, सॉरी बाएं तरफ के नंबर का गुणा अंतिम वाले में, और जो दा जो दाएं तरफ का नंबर है उसका गुणा अंतिम से पहले वाले। देखिए हमने दो का गुणा कर दिया नौ में, नौ दूनी अट्ठारह हो गए, और तीन का गुणा कर दिया इकतीस, सात में, सात तिरिक इक्कीस हो गया। तो यहां देखिए प्लस है, अट्ठारह में इक्कीस ऐड करेंगे तो ये हमारा हो गया उनतालीस। अब ये अंतिम वाला जो होगा ये अंश होगा, उसके पहले वाला जो होगा वो हर होगा, यानी कि उनतालीस बटे नौ ये हमारा आंसर हो गया। आप चाहें तो इसे काट सकते हैं, तीन से काट दीजिए, तेरह हो गया, ये तीन हो गया, आंसर आपका हो गया तेरह बटे तीन। बात समझ में आ रही होगी। एक एग्जाम्पल और इसका देखते हैं।
बल्कि आप नोट करके लिख लीजिए कि बाएं तरफ के नंबर का गुणा अंतिम वाले में, जबकि दाएं तरफ के नंबर का गुणा अंतिम से पहले वाले में। बाएं तरफ के नंबर का गुणा गुणा अंतिम वाले में, दाएं तरफ के नंबर का गुणा नंबर का गुणा अंतिम से पहले वाले में। अब आपको बात समझ में आ रही होगी कि जब गुणा बाएं तरफ का जो नंबर होगा उसका गुणा अंतिम वाले में कर दीजिए, दाएं तरफ के नंबर का गुणा अंतिम से पहले वाले में कर दीजिए, जोड़ना है तो जोड़ दीजिए, घटाना है तो घटा दीजिए। एक एग्जाम्पल और करते हैं इस पे। जैसे देखिए हमें कर दें दो minus one upon three plus four upon one minus three upon two plus four by five. चलिए अब देखिए बाएं तरफ भी नंबर और दाएं तरफ भी नंबर, साइन माइनस और प्लस दोनों साथ में दिए गए। पहला काम ये करेंगे, अंश और हर को लिख लीजिए। अब देखिए यहां पर दो है तो दो का गुणा पांच में करेंगे, दो पचे दस। अब कुछ लोगों को ये लग रहा होगा अच्छा सर चार का गुणा चार में कर दें, अरे इसको तो भैया हमने लिख ही दिया है, जब इसको लिख दिया है तो इसकी गुणा करने की आवश्यकता कहाँ है, इसके बाद जो नंबर आएंगे उनका गुणा करना है। जैसे दो का गुणा पांच में करेंगे, दो पचे दस हो गया, चार को ऐड कर दिए चौदह हो गया। अब देखिए बाएं तरफ जो नंबर है वो एक है, एक का गुणा चौदह में आपका हो गया चौदह, तीन का गुणा पांच में हो गया पंद्रह, बीच में माइनस है तो चौदह से पंद्रह माइनस करेंगे तो माइनस एक आएगा। अब देखिए यहां तीन है, तीन का गुणा एक में करेंगे माइनस तीन होगा, चार का गुणा चौदह में करेंगे चौदह चौक के छप्पन हुआ, माइनस तीन में छप्पन ऐड करेंगे तो आप ये देखिए तिरपन बचेगा, फिफ्टी थ्री। अभी देखिए हमने क्या किया, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप। अब चौथे स्टेप में देखिए दो का गुणा अंतिम वाले में, तिरपन में दो का गुणा करेंगे 106 होगा, जबकि एक का एक में गुणा करेंगे एक होगा। अब 106 से जब एक को घटाएंगे, माइनस, ये माइनस वन है, तो आप देखिए 106 प्लस एक हो जाएगा, ये आपका 107 हो गया, लास्ट में आपका 107 आया, ये आपका अंश होगा और ये आपका हर होगा, आपका उत्तर हो गया 107 बटे तिरपन। ये रहा भिन्नों का जोड़। अभी आपके भिन्नों का जोड़ खत्म नहीं हुआ है। आप अभी हम केवल ये दो टाइप बताए आपको, एक हमने बार के सवाल बताए, दूसरा है। इसके बाद देखिए रिपीटेड नंबर की एडिंग होगा, उसके बाद भिन्नों से सीरीज के बहुत से सवाल बनते हैं। वो भिन्नों के सीरीज से जो सवाल बनते हैं वह जो हैं हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। कोई ऐसा एग्जाम बचा ही नहीं है जिसमें भिन्नों के सीरीज से सवाल ना पूछा जाए। तो आपको अगली क्लास में भिन्नों के एडिंग के खत्म करके भिन्नों एडिंग के साथ सीरीज के जो सवाल बनते हैं उनको करते हैं। तब तक आप अपने घर पे सुरक्षित रहिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। आगे आपकी मैथ की क्लास जो होगी वन बाई वन करके सारी क्लास मिलती रहेंगी और कुछ दिन बाद आपको ऑनलाइन क्लास कर देंगे और पूरी गणित की पूरी सिलेबस मिलेगी आपको। आप कोई भी एग्जाम देना हो, आपको एसएससी देना हो, बैंक देना हो, रेलवे देना हो, कोई भी एग्जाम, ऐसा नहीं होगा हमारे यहाँ पढ़ने के बाद आप कोई भी एग्जाम देना होगा दोबारा गणित नहीं पढ़ना होगा, इसकी गारंटी। बस आप लगे रहिए, ठीक, बाय बाय, टेक केयर।